सभी को सादर प्रणाम। मैं पंजाब से आपका Lakhwinder Singh, love story of Thakur साहब। मेरे काफ़ी मित्र हैरान हो गए होंगे कि आज भाई कैसी बातें कर रहे हैं आप। दोस्तों, ये घटना ऐसी है कि हर एक युवा के लिए सुनना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। आजकल मॉडर्न यूथ में क्या है, जो ये वेस्टर्न कल्चर आ रहा है, आपको तो पता ही है क्या हो रहा होगा। हम दोस्तों आज एक ऐसे बंदे की आपको घटना सुनाने जा रहे हैं जिसका कि सब कुछ इसी चक्कर में लुट गया। इस कहानी का, इस इंसिडेंट का आप सभी को पता होना चाहिए, ताकि जो इस उम्र में हैं वो ऐसी गलती ना करें। एक बहुत ही प्यारे हमारे मित्र हैं ठाकुर साहब, कह सकते हो उनको। उन अकेले के नाम पर चौदह किले खेत हैं। चौदह किले की जो खेती है वो बंदा अकेले संभालता है। जब उनकी उम्र छोटी थी, यानी कि आज से कुछ साल पहले, तो जी वो एक लव अफेयर में पड़ गए। वो उस समय लड़की की भी उम्र छोटी थी, उनकी भी छोटी थी। दिन बीतते गए, महीने बीतते गए, साल बीतते गए, चलते चलते उनका जो वो रिश्ता था इतना गहरा हो गया कि जो वो लड़का था लड़की के घर भी जाता था, घर वालों से भी मिलता था, सबसे उसका प्रेम था। अब वक्त सालों में बीत रहा था। इवन कि दोस्तों जो वो लड़की थी वो इतनी अमीर नहीं थी, और जो ठाकुर साहब थे, जो जिनके पास चौदह किले की खेती अपने नाम पर थी, वो ऐसे थे कि बिंदास ले जाओ लूट के, कोई चक्कर नहीं। जो पुरानी गलतियां हुई हैं, कुछ कुछ आदतें वैसी थी, पर बंदा थोड़ा अच्छा था, दिल का बहुत साफ था वो बंदा। जब भी लड़की को मदद होती थी वो बंदा करता था, हर उसके घर की प्रॉब्लम भी वो बंदा सोल्व किया करता था। कोई मनी रिलेटेड प्रॉब्लम होती थी वो बंदा किया करता था, सोल्व आउट, सॉर्ट आउट सब कुछ किया करता था। जैसे कि हमारे Rajput भाई होते हैं ना, अगर कहीं भी छोटी मोटी दोस्ती हो जाए ना तो पूरा का पूरा स्टैंड लेते हैं, पूरा का स्टैंड। नब्बे परसेंट जो हमारे युवा भाई है ना वो ऐसे ही हैं कि क्योंकि हमें भी सोलह साल का एक्सपीरियंस है इसी राजपूताना में। उनका प्यार बहुत ज़्यादा गहरा हो चुका था। मेरे जो युवा भाई सुन रहे हैं ना, अपने कान खोल के सुनिए, कान खोल के, क्योंकि तुम इस भाई के जितने बड़े मजनू नहीं हो सकते।
अब दोस्तों इन भाई की जो घटना है, आपको गुस्सा भी आएगा और आपको हैरानी भी होगी कि ऐसा कैसे हो सकता है। ऐसा कोई दिन नहीं था, ऐसा कोई दिन का पहर नहीं था जब उनकी बातें ना होती हो। आज के युवाओं का भी ऐसा होता है, आपको पता है सबका ऐसा। उनकी प्रेम कहानी को चौदह साल हो चुके थे। अब धीरे धीरे जो लड़की के जो घर के हालात थे वो भी खराब थे। तकरीबन खर्चा, लड़की की जो पढ़ाई थी वो भी वही बंदा किया करवाया करता था। जो भी छोटी मोटी प्रॉब्लम होती थी जैसे पहले बताया वो किया करता था। अब जी मोड़ आ गया, लड़के के घर वाले कहते कि अभी जी तुम्हारी तेरी शादी की उम्र हो गई है, बस शादी कर ले अभी। तो लड़का कहता नहीं जी मैं ऐसे काम नहीं करता, मेरा है हिसाब किताब, मैं वहाँ पे करूँगा। ये बात लड़की को पता चली। लड़की उस दिन के बाद थोड़ी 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 पीछे हटने लगी। अब जो पहले जैसा था अब वैसा नहीं था। ठाकुर साहब पागल हो गए भाई, आपको तो पता ही है कैसे होते हैं, फिर यूपी वाला रंग आ गया फिर सामने। बस जी उसके बाद रिलेशन और खराब होने लगे। भाई ने कहा प्रॉब्लम क्या है? प्रॉब्लम भी कोई नहीं। बस जी ऐसे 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 दूरियां बढ़ती गई, दूरियां बढ़ती गई, दूरियां बढ़ती गई, और एट लास्ट जो वो लड़की थी उसकी कहीं और जगह शादी हो गई। अब मैं आपसे ये पूछता हूँ कि भाई उसको क्या मिला, उस बंदे को क्या मिला? यार ये कौन सा प्यार था जो हवा की तरह उड़ गया। जो मेरे युवा भाई है ना, जो इस उम्र में है, टीनेजर में है, ये उनके लिए एक सबक है। जो आंखें आंखें देखती है ना वो क्रश होता है। ठीक है जी, जो आपके दिल में है जरूरी नहीं वहां भी वही चीज होगी। एज अ Rajput भाई मैं किसी धर्म किसी कम्युनिटी के बारे में गलत नहीं कहता, all are respected and alike, but यार यहाँ पे बात कुछ दूसरी थी। जब भी कहीं भी रिश्ता लगाना हो ना भाई, परख के लगाया करो, परख के। तुम्हारी जो होती है ना बाज वाली नज़र, वो वाला किया करो। तो वो भाई बहुत टूट सा गया था, धीरे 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 रिकवर होता गया, होता गया, होता गया। अब भाई सब कुछ सेट है। पर यार बस ये एक ज़िंदगी का सबक था कि अपना जो मेन गोल है ना, जो आपके माता पिता ने आपके लिए सोच के रखा होता है, वो उस पर फोकस करो, अपने कैरियर पर फोकस करो। वैसे भी राजपुताना सत्तर साल में बहुत नीचे आया है, आप युवा हो जिन्होंने ऊपर लेके जाना है। क्या पता कल को आपकी भी कहानी आपका भाई सुनाएगा। बात याद रखना। सभी का आभार। जय भोले।